चलिए हमारा वजन कर दीजिए। तो यहाँ से चलते हैं घर, सब्जी तो ले लिए। देख लीजिए आलू लाए, ये आलू पैंतीस रुपया किलो है, पुराना वाला आलू है। मूली हम लिए, ये पत्ता का उसका साग मिला के बढ़िया साग बनता है, मूली का पत्ता का और ये चौली का। और ये रहा धनिया, मिर्चा, लहसुन, अदरक, सब मसाला। तो देख लीजिए litti हमारा कितना सुंदर पक रहा है। और इसी तरीके से अभी और थोड़ा देर इसमें टाइम लगेगा। कुछ कुछ litti फटने भी लगी पक के, तैयार है तो अब खाते हैं। chokha भी बढ़िया बना है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे एक नए ब्लॉग में। तो सुबह के नौ बज रहे हैं और मैं पहुंच गया हूं खड़गपुर। अगले ब्लॉग में आप लोग देखें, कल हम गाड़ी खाली करके रात को चले बनगांव से और आज लोडिंग का कोई माल नहीं था, तो चलिए आ गए धीरे धीरे खड़गपुर। और यहाँ आज देख लेंगे शाम का कोई डीओ होगा पाइप वगैरह का या उड़ीसा झारसुगड़ा का, तो ले लेंगे। यहाँ मुँह हाथ धो के एकदम फ्रेश हो गए हैं। अब चलता हूँ घर, थोड़ा नाश्ता वगैरह कर लेंगे और फिर चलेंगे घर। और जब कोई काम नहीं है तो अब enjoy ही है समझिए। आज सारा दिन गाड़ी लोड हो जाती थी तो अच्छा था कि वो पीछे हम दो तीन दिन खड़े किए थे, और लेकिन बाज़ार थोड़ा पूजा का वजह से ठंडा है, लोड नहीं मिला, तो अब आराम ही आराम है। तो चलते हैं घर। और बाकी आगे देखे आप लोग पट्टा वगैरह का काम कराए, यहीं पे कराए थे इधर से जाने के टाइम, लेकिन अभी चक्का गिरीश कराना है, लेकिन देखते हैं अभी नहीं कराएंगे। चक्का गिरीश जो है लोड होने का बाद देखते हैं, चार चक्का पीछे का लोड होने के बाद करा लेंगे गिरीश। गिरीश कराए हुए बहुत दिन हो गया, माने साल से ऊपर हो गया, कराना एकदम जरूरी है। अब चक्का गिरीश फाइनली हम सोच रहे थे कि चक्का गिरीश करवाएंगे, तब तक पट्टा टूट गया। वो जो जितना पैसा चक्का गिरीश में लगता है वो सब लग गया पट्टे में, नौ दस हजार रुपया। चलिए कोई बात नहीं, होता है। और ये है अमजद भाई की दुकान। और अमजद भाई, और ये आ गए हम वापस bihari होटल में। ये है bihari होटल में क्या बन रहा है आज, क्या क्या सब्जी बनेगा?
आलू बैंगन का सब्जी, आलू फूलगोभी का भुजिया।
और ये गोभी, छोटा साइज का गोभी कितने का है? चार गो साठ रुपया, यानी पंद्रह रुपया पीस। बहुत महंगा है गोभी भाई, वो उसमें से काट के निकाला जाए तो सौ ग्राम निकलेगा। बहुत महंगा है हरी सब्जी अभी फिलहाल, लेकिन सब्जी का सीजन आ रहा है, दिसंबर जनवरी आते आते थोड़ा कम हो जाता है रेट। और रतन जी कैसे है?
ठीक है।
एक नाश्ता का पैकेट दीजिए ना, चूड़ा भाजा, ये वाला है ना। तो दोस्तों एक चूड़ा भाजा ले लेते हैं, मुंह धोए हैं, चूड़ा भाजा खा लेंगे और चाय पी लेंगे, पास में चाय दुकान है। आइए भैया। हाँ आप क्या करें, घर जा रहे हैं, नाश्ता खाना वाना बनाएंगे आज बढ़िया से। ये हल्का फुल्का है, हल्का नाश्ता वगैरह में ठीक रहता है।
क्या नाम हुआ भैया आपका?
मेरा नाम हुआ सौरभ सिंह। आपसे उम्र में छोटा है, हम भैया अपना उम्र कम कर दे रहे हैं क्या?
चलिए ना, कोई बात नहीं, कम नहीं कर रहा हूँ, अब थोड़ा
और क्या
खाली खाली बोलूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा। कोई बात नहीं, गुरुजी बोलेंगे, चलिए ठीक है। हाँ <laughs> गुरुजी ठीक है ना? हाँ ठीक है, आइए चाय पिलाइए मुमताज भाई। मुमताज बेगम होता है ना, भाई होता है?
मुमताज में मुश्ताक नाम।
मुश्ताक, ओहो हो, चलिए कोई बात नहीं है, सॉरी। I love पोज जी कैसे बोलते हैं ना इंग्लिश में। <laughs> नाश्ता कर लिया, नाश्ता मतलब चूड़ा खा लिया हूँ, एक लड्डू खा लिया, अब थोड़ा यहाँ चाय पी लेता हूँ, फिर चलता हूँ घर। तो दोस्तों नहा धोआ के एकदम फ्रेश हो गए और अब चलते हैं नाश्ता करने के लिए। और नाश्ता में बना है उपमा। तो हमारे घर में उपमा जो <laughs> हर रोज नाश्ता में बनता ही बनता है। हम्म तो दोस्तों हमारा नाश्ता हो गया और लोडिंग के लिए बातचीत चल रहा है। चापा का लोडिंग बताया है ट्रांसपोर्टर, तो अब देखते हैं, वो अभी पार्टी फ़ोन नहीं उठा रहा है। अगर बातचीत हो जाएगा तो चापा का डीओ है, रेशमी से पाइप है, तो बातचीत चल रहा है। अगर आगे बढ़ेगा तो डीओ ले लेंगे और नहीं होगा तो शाम को तो फिर डीओ कोई नया होगा तो देख लेंगे। चलिए देखते हैं आज क्या होता है। तो दोस्तों दिन के एक बज रहे हैं और मैं थोड़ा चलता हूँ सब्जी बाजार सब्जी लेने के लिए, क्योंकि सब्जी नहीं है, हरी सब्जी नहीं है, बाकी आलू वगैरह प्याज तो है। तो चलते हैं अभी स्कूटी से लेके आते हैं। झोला को यहाँ रख देंगे। दोस्तों अभी हम नीमपुरा मार्केट में हैं और थोड़ा हरी सब्जी लिए हैं, मतलब साग लिए हैं और बैगन लिए हैं। ये देख लीजिए, इसमें साग है और बैगन है, मूली है। और चलते हैं उस साइड, थोड़ा आलू लेंगे, बस हो ही गया है। तो अभी आ गए हैं आलू के दुकान पे। और भैया का नाम क्या है? संतोष साव। मेरा नाम संतोष कुमार यादव। चलिए हमारा वजन कर दीजिए तो। हाँ मार्केट हो गया, सब्जी वगैरह जो लेना था ले लिया। और साथ में है कृष्णा भाई, ये भी सब्जी ले रहे थे। क्या कहते रहा? चाहिए तो। अब यहाँ से चलते हैं घर, सब्जी तो ले लिए। तो दोस्तों सब्जी लेकर आ गए घर पे। और ये देख लीजिए आलू लाए, ये आलू पैंतीस रुपया किलो है, पुराना वाला आलू है। और इसमें लिए साग, देखिए ये साग है, ये साग है, इसको बोलते हैं चौली साग। ये साठ रुपया किलो, इतना महंगा है कि बोलिए मत। ये मूली चालीस रुपया किलो, देख लीजिए। ये ठीक है, ये मूली हम लिए, ये पत्ता का उसका साग मिला के बढ़िया साग बनता है, मूली का पत्ता का और ये चौली का। तो चलिए आज बनाते हैं साग भात और बैगन भाजा।
तो हमारा खाना बन के एकदम तैयार है और हम और प्रिंस साथ में इधर बैठ के खाएंगे। देख लीजिए साग है और बैगन का भाजा, साथ में ये मिर्ची भी है, देख लीजिए। और बड़ा बढ़िया लगता है साग। तो चलिए खाते हैं। हम्म बढ़िया बना ये दोस्तों, खाते हैं। और बैगन भाजा के साथ में ये है बैगन भाजा, बढ़िया लग रहा है। तो हमारा खाना हो गया और बड़ी मजा आया खा के, साग भात दाल बैगन भाजा। अभी छोटू खा ही रहा है यहाँ पास में, देख लीजिए, इनका खाना ही नहीं हुआ है। चलो चलो पूरा साधा दो। और चलते हैं अब यहीं पे आराम करते हैं एक दो घंटा, फिर शाम को देखेंगे लोडिंग के लिए क्या डी ओ का खबर है, पाँच बजे के बाद पता चलेगा। और गाड़ी के पास भी चलेंगे थोड़ा। तो दोस्तों शाम के पाँच बजने वाले हैं और हम जग चुके हैं, अब चल रहे हैं बॉम्बे रोड। और खाना खा के भाई सोए, बड़ी नींद आया है, तो चलता हूँ थोड़ा बॉम्बे रोड से गाड़ी के पास से घूम के आता हूँ। लाइट वाइट जलाने का टाइम हो गया। कहाँ ले जाओ स्कूटी? बदमाशी, खड़ा खड़ा स्टैंड पे खड़ा। और रोनी क्या खबर है, क्या चल रहा है? Free fire. शाम के छह बजने वाले हैं और आज हम लोग घर में प्लानिंग किए हैं litti बनाने के लिए। तो litti और chokha बनेगा। तो litti के लिए हम नया आलू बाजार से लेके आए हैं, आज बाजार गए थे। और ये देख लीजिए नया आलू है एकदम, जो पहाड़ी आलू होता है। तो अभी इसको धो के बढ़िया से मिट्टी लगा हुआ है और इसको बॉयल कर लेंगे। और फिर बैगन भी है, टमाटर भी है, ये सब chokha में डाला जाता है। ये रहा बैगन और टमाटर, बनाएंगे और litti बनाएंगे। तो चलिए आप लोग बने रहिए, आज litti cooking का enjoy करते हैं। गाड़ी में लाइट वगैरह जलाने के लिए लाइट जला दिए हैं, थोड़ा देर बैठ लेते हैं गाड़ी में, फिर चलते हैं घर में। और आज खाना बनाएंगे litti, सब कुछ सामान रेडी हो रहा है, बस हम भी अब थोड़ा देर में यहाँ से निकलते हैं। तो देख लीजिए आलू हमारा बॉयल हो रहा है और बैगन को यहाँ हम लोग धीरे धीरे पका रहे हैं एकदम कम आंच में। तो ये chokha का आइटम है, इसको पका लेते हैं और फिर आटा वगैरह साना जा रहा है यहाँ पे। तो अभी हमारा chokha बन रहा है, आलू बॉयल हो गया है और यहाँ देखिए बैगन को और टमाटर को एकदम पका लिए हैं। इसको भी छील के पानी में डाल दें, अभी ठंडा हो जाएगा और मस्त छिलका निकल जाएगा। और ये है सत्तू, सत्तू में सब मसाला वगैरह डल गया है और आटा भी सन गया है। chokha को बना लेते हैं, फिर उसके बाद litti को बनाएंगे।
तो अभी हमारा chokha बन रहा है, टमाटर और बैगन उसी में मिक्स दिया। अब इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल और नमक डाला जाएगा। और ये रहा धनिया, मिर्चा, लहसुन, अदरक सब मसाला chokha का। और इसमें थोड़ा सा अब नमक डाला जाएगा। और ये है नमक और ये है सरसों का तेल। हम्म इसको बढ़िया से मिला लेंगे अब। तो दोस्तों हमारा litti बनना स्टार्ट हो गया है और देखिए सत्तू बन गया है और वो आटा। और देखिए हम लोग ये मशीन में बनाने वाले हैं। ये जो है मशीन स्पेशली हम लोग राजस्थान से लेके आया है। और ये दो लीटर वाला गैस है। अभी इसको इस पे चढ़ा देंगे और यहाँ litti पकते रहेगी और इसको बीच बीच में ढक दिया भी करेंगे। चलिए फाइनली बनाते हैं, वो सब आपको दिखाएंगे। पहले गैस को पकड़ाते हैं। गैस को पकड़ा दिया और देखिए इसको इस पे रख देंगे और इसके अंदर बहुत सुंदर litti पकती है। आप लोगों को दिखाएंगे। बहुत बढ़िया litti जो है ना, जलती नहीं है, एकदम लाल पकती है। तो चलिए अब फटाफट हम लोग आटा को लोइया बना के और सत्तू भरते हैं। तो चलिए अब litti को गढ़ते हैं और इसमें छोटी छोटी साइज के litti बनाते हैं और इसमें सत्तू भरेंगे। ये रहा सत्तू, एकदम गोल रह गया है। तो दोस्तों अब इसको litti को इसमें डालते हैं, लाइन बाय लाइन से रख देते हैं इसमें। इसी पे litti पकते रहेगा बढ़िया से। तो हमारा litti सब गड़ा गया, आप लोग देख सकते हैं। और तीन बचा है, ये भी इसमें सत्तू भर लिए हैं और यहाँ पे पक रहा है litti, देख लीजिए मशीन में कितना बढ़िया। तो ये वाला भी litti अब इसमें डाल देंगे साइड साइड से। पूरा एक किलो आटा का litti इसमें बैठ जाता है। अब बहुत बढ़िया से आराम से धीरे धीरे पकता है। इसको इस तरीके से पलटाते जाते हैं और जगह भी बन जाता है इसमें जी। अब बहुत मस्त बढ़िया पकता है। देखिए इधर का litti पहले से डाला हुआ है पलटा लेते हैं थोड़ा थोड़ा। अब इसको बढ़िया से ढकना को बंद कर दिया और अब इसी में आराम से पकते रह गए। इसको देखते रहेंगे, थोड़ा इसमें टाइम लगता है, लेकिन litti बहुत बढ़िया पकता है। तो दोस्तों देख लीजिए litti हमारा कितना सुंदर पक रहा है। और इसी तरीके से अभी और थोड़ा देर इसमें टाइम लगेगा। कुछ कुछ litti फटने भी लगी पक के। तो अब इसे हैं litti एकदम पक के पूरा फट गया है, देख लीजिए। इसमें बहुत बढ़िया litti पकता है। तो चलिए अब इसको निकालते हैं। अब इसको गैस को बंद कर देंगे। और ये रहा घी, अब इसमें घी लगा देंगे। थोड़ा गर्म है litti, घी लगाने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है, थोड़ी देर के बाद लगा देंगे। तो litti में अब घी लगा देंगे, बढ़िया से थोड़ा इसको मिलाना पड़ता है। तो घी लगा दिए, अब chokha हमारा बन के तैयार है। तो चलिए अब खा के देखते हैं, टेस्ट करते हैं कैसा बना हुआ है। और ये रहा हमारा chokha, देख लीजिए। बस बस इसमें थोड़ा घी डाल देंगे। litti बन के तैयार है, अब खाते हैं। chokha भी बढ़िया बना है और घी भी डाल दिए हैं। हम्म मस्त बना है chokha. Chokha में बैगन होना जरूरी है, litti का chokha बैगन से ही बनता है।
तो दोस्तों हमारा खाना पीना हो गया और litti खाए, litti खा के बड़ी मज़ा आया। तो अब चलते हैं, रात के दस बज गए हैं, अब यहीं पे आराम करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।